नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। आज कुछ हम लोग महत्वपूर्ण श्लोकों के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग ने पहले बात किया था कि Charak sanhita के सूत्र स्थान एक का पहले चैप्टर में कुछ Important श्लोक की बात किया। अब उसी चैप्टर के अर्थात पहले चैप्टर के दीर्घंजीवती अध्याय के कुछ बचे हुए श्लोक जो हैं हम उसके बारे में आज चर्चा करेंगे। जैसा कि जानते हैं जो पहला चैप्टर होता है उसमें कई काफ़ी लेंदी चैप्टर होता है और उसी के अनुरूप उसमें Important श्लोक की भी संख्या ज़्यादा हो जाती है। तो हम लोग उसको दो पार्ट में तोड़ दिया। पहला पार्ट आपके सामने आ चुका है, दूसरा पार्ट यहाँ पर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ देख रहे होंगे, इसी सीरीज में देखेंगे तो यहाँ पर श्लोक नंबर सत्रह यहाँ देख रहे होंगे, सोलह तक हम लोगों ने बात कर लिया था, सॉरी चौदह तक बात किया था, पंद्रह की बात कर लेते हैं। तो यहाँ देखेंगे संयोगे च विभागे च कारणम द्रव्याश्रितम कर्तव्य से क्रिया कर्म कर्म न अन्य अपेक्षते। अर्थात यहाँ पर कर्म की डिफिनीशन बताई गई, कर्म किसे कहते हैं। तो कर्म क्या है कि जो संयोग और विभाग में एक साथ कारण हो। संयोगे च विभागे च कारणम, अर्थात जो संयोग विभाग में एक साथ कारण हो और साथ ही साथ द्रव्यम आश्रितम, द्रव्य पे आश्रित होता है। जो कर्म होता है वो द्रव्य के अलावा नहीं है, वो द्रव्य पे आश्रित है। और एक साथ Important पॉइंट है, संयोगे च विभागे च कारणम, अर्थात संयोग और विभाग में एक साथ कारण है, साथ ही साथ द्रव्य पे आश्रित है, उसे कर्म कहते हैं। और साथ ही साथ देखेंगे कर्तव्य से क्रिया कर्म, कर्तव्य की जो क्रिया होती है उसे कर्म कहते हैं। कर्म न अन्य अपेक्षते, अर्थात कर्म संयोग विभाग के अलावा किसी अन्य की अपेक्षा नहीं करता, अर्थात सिर्फ क्रिया की अपेक्षा करता है। तो ये कर्म के बारे में बोला गया है। नेक्स्ट प्रश्न देख रहे होंगे, वेरी वेरी Important है। यहाँ पर दिया है इति उक्तम कारणम। बहुत ही छोटा सा श्लोक है, लेकिन ये एक छोटा सा श्लोक आपके एग्जाम में आ जाए तो शायद आपका सिर चकरा जाए कि इसमें क्या लिखना है। यहाँ पर देखेंगे इति उक्तम कारणम। अब इसके बाद हम लोग कारण की बात करेंगे। कारण का मतलब यहाँ दिया है जो हम लोग आयुर्वेद पढ़ते हैं षट पदार्थ, षट पदार्थ, षट पदार्थ पढ़ते हैं, द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय। तो Charak ने पदार्थ न कह के उन्होंने कारण टर्म या कारण शब्द दिया है, ध्यान दीजिएगा। जब कभी भी छोटा सा श्लोक देते इति उत्तम कारणम, इसका मतलब उन्होंने षट पदार्थ की बात कर रहे हैं। तो द्रव्य सामान्य विशेष Charak ने सीक्वेंस थोड़ा सा अलग दिया है वैशेषिक दर्शन की तुलना में। जो पदार्थ विज्ञान हम लोग पढ़ते हैं ना कि द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय, जबकि Charak बोलते हैं सामान्य विशेष द्रव्य गुण कर्म समवाय। तो कुछ सीक्वेंस अलग है, बट वही षट पदार्थ Charak ने कारण टर्म दिया है। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है। नेक्स्ट जो श्लोक है Important, तो यहाँ पर कार्य के बारे में बोला गया है। कार्य क्या है और धातु साम्यम देखेंगे। कार्यम धातु साम्यम ही उच्यते। तो इस तंत्र का जो कार्य है वो धातुओं को साम्य करना ही, इस जो भी हम लोग संहिता पढ़ते हैं तो कार्य क्या है, धातुओं को साम्य करना ही कार्य है, ठीक है ना। तो इस तंत्र, ये संहिता का कार्य क्या है, धातु साम्य। और धातु साम्यम क्रिया चोक्ता तंत्र से प्रयोजनम, और धातुओं को साम्य करना यही इस तंत्र का प्रयोजन भी है। तंत्र का मतलब क्या है यहाँ पर, आयुर्वेद। तंत्र का मतलब क्या है, आयुर्वेद का प्रयोजन, आयुर्वेद, ठीक है ना। शायद समझ में नहीं आएगा आपको। तो धातु साम्य का मतलब क्या होता है, जब धातुएं देखेंगे, धातुओं की दो स्थिति होती है, जब ये साम्यावस्था में रहते हैं, साम्य होते हैं, और दूसरा विषम, विषम, विषम स्थिति में होते हैं। जब साम्य रहेंगे तो व्यक्ति स्वस्थ रहेगा, ठीक है ना, तो इसका मतलब निरोगी रहेगा। जब विषम हो जाएंगे धातुएं तो क्या होगा, रोगी हो, रोगी हो जाएगा। तो जब व्यक्ति धातुएं विषम हो गई हैं, विषम हो गई, उसको हम लोग क्या करना है, साम्य करेंगे तब ना रोगी हो, तब ना स्वस्थ हो जाएगा वो। इसलिए बोला गया है धातु साम्य। जब धातुएं विषम हो गई थी अर्थात रोग की कंडीशन थी, उसको साम्य करना अर्थात निरोगी स्थिति में लाना, अर्थात आरोग्य की स्थिति में लाना, ये तंत्र का अर्थात आयुर्वेद का प्रयोजन है। उसके बाद देखेंगे अगला जो श्लोक है आपका अठारह नंबर का, काल बुद्धि इंद्रिय अर्था, अर्थात काल बुद्धि इंद्रियों के विषय क्या जो योग अर्थात मिथ्या योग न च अति च द्वय आश्रयाणाम व्याधिनाम त्रिविधो हेतु संग्रह। तो यहाँ पर बोला गया है कि व्याधियों के दो आश्रय होते हैं। व्याधि के कितने आश्रय हैं, दो आश्रय हैं। कौन कौन से, वो शरीर और एक मन, ठीक है ना। तो व्याधि के दो आश्रय होते हैं और व्याधियां उत्पन्न कैसे होती है, तो बोला गया काल बुद्धि और इंद्रियों के विषयों का मिथ्या योग, न का मतलब अयोग, अति का मतलब अतियोग। तो तीन कारण होते हैं जिसकी वजह से रोग उत्पन्न होते हैं। तो देखेंगे यहाँ पर तीन प्रकार के जो योग हैं, अर्थात मिथ्या, मिथ्या और न का मतलब अयोग और तीसरा है अतियोग। ये तीनों जो होते हैं ये तीनों रोग के कारण हैं। तो ये तीनों किसके कारण हैं, रोग के कारण हैं, ठीक है ना। तो ये रोग के कारण है। और ये त्रिविधो हेतु संग्रह, ये तीनों क्या कहलाते हैं, मतलब ये तीनों का मतलब ये इन तीनों को बोल रहा है। ये मिथ्या योग, अयोग, अतियोग को क्या बोल रहा है, त्रिविध हेतु संग्रह। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो पूछा जाएगा त्रिविध हेतु संग्रह क्या है, तो समझ में आ गया। आगे हम लोग देखेंगे कि समयोग, जो समयोग होता है अर्थात काल बुद्धि इंद्रिय अर्थ का जो समयोग होता है वो स्वास्थ्य का कारण होता है।
अगला श्लोक देख रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, शरीरम सत्व संगम च व्याधिनाम आश्रयो मत तथा सुखानाम योगस्तु सुखानाम कारणम समय। तो श्लोक को अर्थ को समझ लेते हैं कि जो शरीर और सत्व अर्थात मन, ये दोनों क्या होते हैं, व्याधियों के आश्रय होते हैं। प्रश्न पूछा जाता है व्याधियों के आश्रय है शरीर मन दोनों, तो ये व्याधि के आश्रय क्या है, शरीर और मन दोनों व्याधि के आश्रय हैं। और तथा सुखानाम, यही सुख के भी आश्रय होते हैं। तो हम लोग देखते हैं ना कि जब कहते हैं ना व्यक्ति हृष्ट पुष्ट है तो ज़रूरी है क्या कि वह स्वस्थ होगा? नहीं, जब तक शरीर के साथ साथ मन स्वस्थ नहीं है तब तक व्यक्ति निरोगी नहीं रहेगा, स्वस्थ नहीं रहेगा। इसलिए अगर किसी व्यक्ति को स्वस्थ रहना है तो उसका शरीर और मन दोनों स्वस्थ होना चाहिए। तो बोला गया शरीर और जो मन होता है ये व्याधि और के साथ साथ सुख का भी कारण है या आरोग्य कारण है। उसके बाद देखेंगे योगस्तु सुखानाम कारणम सम। तो योग अर्थात जो समयोग होता है, योग का मतलब सम, ये सम जो समयोग है, इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा था कि काल बुद्धि इंद्री, काल बुद्धि इंद्री अर्थों का जो समयोग है, कुछ समयोग सुख का कारण है, सुखानाम कारणम। इससे पहले हम लोग देखा था तीन चीजें जो होती है दुख का कारण होती है, अर्थात काल बुद्धि इंद्री अर्थ का अतियोग, अयोग और मिथ्या योग, ये दुख के कारण थे अर्थात रोग के कारण थे। लेकिन काल बुद्धि इंद्री के अर्थों का जो समयोग है वो सुख का कारण है। आगे देख रहे होंगे हम लोग, आगे आत्मा के बारे में बोला गया कि आत्मा जो है सुख दुख से रहित होती है, निर्विकार होती है। तो यहाँ देखेंगे निर्विकार परस्त्वात्मा, निर्विकार परस्त्वात्म सत्वभूत गुणेन्द्रिय चैतन्य कारणम नित्यो दृष्टा पश्यति ही क्रिया। अर्थात जो आत्मा है, आत्मा जो अर्थात पर का मतलब श्रेष्ठ आत्मा, जो श्रेष्ठ आत्मा है तो वो क्या होती है, निर्विकार रहती है। निर्विकार का मतलब सुख दुख से रहित होती है, अर्थात में इसमें सुख की अनुभूति होती है ना दुख की अनुभूति होती है, जो पर आत्मा की बात कर रहे हैं। लेकिन जब वो आत्मा सत्व अर्थात मन, भूत अर्थात पंचमहाभूत, गुण अर्थात महाभूतों के गुण और इंद्रियों से युक्त हो जाती है, किसके, जब आत्मा देखेंगे जब पर है, जो पर आत्मा क्या है, निर्विकार है, बट जब वो आत्मा सत्व अर्थात मन, भूत अर्थात पंचमहाभूत अर्थात गुण और इंद्रियों से युक्त हो जाती है, तब ये चैतन्य कारणम, तब ये इसमें चेतना का, तब इसमें चेतना का ज्ञान होने लगता है, अर्थात सुख दुख का अनुभव होने लगता है। तो किस कंडीशन में सुख दुख नहीं होता है, जो पर आत्मा होती है उसमें निर्विकार होती है, सुख दुख नहीं होता है। लेकिन इसमें जब ये सत्वभूत गुणेंद्रिय से युक्त हो जाती है तब इसमें सुख दुख का अनुभव फिर से शुरू होने लगता है। और वही आत्मा क्या है, नित्यो, नित्य है, मतलब आत्मा अजर अमर कहते हैं ना, वो है, दृष्टा है, जगत की जितनी भी एक्टिविटी हो रही है सभी का दर्शक है, अर्थात देखती रहती है। पसती ही क्रिया, जितनी भी क्रियाएं होती है सभी को देखती रहती है। अगला देख रहे होंगे इंपॉर्टेंट श्लोक है, यहाँ पर वायु के वात के गुण के बारे में बोला गया है।
अर्थात शारीरिक दोष और मानसिक दोष के बारे में बोला गया है। देखेंगे वायु वायु पित्त कफश्चोक्त शरीरो दोष संग्रह मानस पुनर्दृष्टो रजस तमस एव च। तो यहाँ पर वो देखा गया कि शारीरिक दोष कितने होते हैं? तीन होते हैं, वात पित्त कफ। और मानस दोष कितने होते हैं? मानस दोष कितने होते हैं? तो देखेंगे दो होते हैं, रज और तम, ठीक है ना। उसके बाद देखेंगे हम लोग कि यहाँ पर जो शारीरिक दोष अर्थात रोग की बात की गई या मानस रोगों की बात की गई या मानस दोषों की बात की गई है। अब जब रोग उत्पन्न हो गया, शारीरिक रोग उत्पन्न हो गया, मानस रोग उत्पन्न हो गया, तो उसकी चिकित्सा बताई गई है। तो शारीरिक पहली लाइन क्या है? शारीरिक रोगों की चिकित्सा है। दूसरा है जो मानसिक रोगों की चिकित्सा है। तो देखेंगे शारीरिक जो प्रशाम्य प्रशाम्यत औषधि पूर्वो दैव युक्ति युक्ति विपाश्रय। तो जो शारीरिक जो दोष होते हैं या रोग होते हैं उनकी चिकित्सा किसके थ्रू करते हैं? दैवव्यपाश्रय और युक्ति व्यपाश्रय से करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, शारीरिक दोष या शारीरिक जो शारीरिक रोग होते हैं उनकी चिकित्सा दैवव्यपाश्रय और युक्ति व्यपाश्रय से करते हैं, जबकि मानसिक जो दोष या रोग होते हैं उनकी चिकित्सा ज्ञान, विज्ञान, धैर्य, स्मृति, समाधि के द्वारा करते हैं। अगला इंपॉर्टेंट श्लोक देख रहे होंगे, वात के गुण के बारे में बोला गया है। वात के गुण कौन कौन से हैं? रुच्छ शीतो लघु सूक्ष्म चलो अथ विशद खर। तो यहाँ पर देखेंगे वात के गुण कौन कौन से हैं? रुच्छ है, शीत है, लघु है, सूक्ष्म है, चल है, विशद है, खर है। अब दिख रहा है कि इसके विपरीत गुण, अगर वात इसके जो विपरीत है, ये तो वात के गुण हो गए, ठीक है ना, सात गुण होंगे, आपने देखा सात गुण है वात के, लेकिन इसके विपरीत, इसके विपरीत जो गुण होंगे वो वायु का शमन करने वाले होते हैं, अर्थात तो वायु को डाउन करते हैं, शमन करते हैं। तो क्या कैसे डाउन मतलब करेंगे? रुच के जगह स्निग्ध हो जाए, शीत के जगह उष्ण हो जाए, लघु की जगह गुरु हो जाए। इसी तरह से इनके सब अपोजिट जो गुण होते हैं वो क्या करते हैं? वात का शमन करते हैं। अगर बढ़ाना है किसी को वात बढ़ाना तो इस तरह के आहार लेना है, अगर किसी में बढ़ा हुआ है तो इसके विपरीत आहार द्रव्य का सेवन करना है। देखेंगे उसके बाद वात के बाद पित्त के गुण के बाद बात कर रहे हैं, तो पित्त के गुण कौन कौन से हैं? सस्नेहम उष्णम, सस्नेहम उष्णम तीक्ष्णम द्रवम अम्लम सरम कटु विपरीत गुणे पित्तम द्रव्य आशु प्रशाम्यति। तो जो विपरीत गुण होंगे ये पित्त के गुण है, स्नेह, उष्ण, तीक्ष्ण, द्रव, अम्ल, सर, कटु, ये पित्त के समान गुण है। और अगर इसके विपरीत गुण का सेवन किया जाए, अगर इन द्रव्यों, इन गुणों से युक्त द्रव्यों का सेवन करेंगे तो शरीर में पित्त की वृद्धि होगी, लेकिन इनके विपरीत स्नेह की जगह रुच हो जाएगा, उष्ण की जगह शीत हो जाएगा। तो इस तरह के विपरीत गुणों का सेवन करेंगे तो क्या होगा? पित्त का शमन होगा, पित्त की शांति होगी। अर्थात जब बढ़ा पित्त रहेगा तो इसके विपरीत गुण का सेवन करेंगे, जब पित्त घट जाता है तो पित्त के गुणों, अगर इन द्रव्य, इन गुणों का यूज करेंगे तो पित्त की वृद्धि होगी। अगला प्रश्न देख रहे होंगे, अब कफ की, कफ के सामान्य गुण की बात करते हैं तो देखेंगे गुरु शीत, मृदु, स्निग्ध, मधुर, स्थिर, पिच्छला, ये श्लोक आपको जनरली याद भी होंगे। श्लेष्मण प्रशमम यान्ति विपरीत गुणे गुणा, अर्थात इसके विपरीत जो गुण होंगे ये कफ का शमन करते हैं, लेकिन ये जो गुण हैं ये, ये जो गुरु, शीत, मृदु, स्निग्ध, मधुर, स्थिर, पिछला, अगर गुण से युक्त आहार द्रव्य का सेवन करेंगे तो ये कफ को वृद्ध करेंगे, लेकिन इनके विपरीत गुरु की जगह लघु, शीत की जगह उष्ण, मृदु की जगह इसके जस्ट अपोजिट गुणों का सेवन करेंगे तो ये कफ की हनन करेंगे या कफ को साम्य करेंगे। उसके बाद देखेंगे हम लोग एक दो प्रश्न और एक दो श्लोक और है। रसनार्थो रसस्तस्य द्रव्यम आपक्षितिस्तथा निवृत्तो च विशेषे च प्रत्याखादस्त्रया। तो यहाँ देख रहे होंगे, यहाँ पर बोला गया पहले रस क्या है, तो रसनार्थो रस, तो यहाँ बोला गया रसनार्थो रस, अर्थात जो रसना का जो अर्थ है अर्थात ग्राह्य विषय है, रसना का ग्राह्य विषय है क्या है, स्वाद है, तो वही रस कहलाता है। तो देखते हैं कोई चीज़ टेस्ट रखते हैं, जीवा पे रखते हैं तो एक हमें टेस्ट मिलता है, तो वही क्या है, रसना का जो अर्थ होता है, जो विषय होता है, वही रस कहलाता है। तस्य, तस्य द्रव्यम आप, उसका द्रव्य अर्थात रस का जो द्रव्य होता है, तस्य द्रव्यम आप, उस रस का जो द्रव्य है अर्थात आधार द्रव्य क्या है, दो आधार द्रव्य हैं। देखेंगे रस के आधार द्रव्य में पूछा जाएगा तो आप, आप मतलब जल, क्षिति मतलब पृथ्वी। रस का आधार द्रव्य पूछा जाए तो जल, आप और क्षिति अर्थात पृथ्वी होता है। उसके बाद देखेंगे लेकिन निवृत्तो च विशेषे च प्रत्याखादस्त्रिया, लेकिन अगर रस की विशेष प्रतीति, रस की विशेष प्रतीति अर्थात यह मीठा है, कोई चीज़ जीवा पर रखने पर मीठी प्रतीत होती है, कोई कड़वी प्रतीत होती है, कोई खट्टी प्रतीत होती है, इस तरह का ज्ञान कौन कराएगा? प्रत्यय मतलब इस तरह का ज्ञान का जो कारण है, प्रत्यय मतलब कारण क्या है, खादस्त्रिया, अर्थात इस जल और पृथ्वी के अलावा इसमें बचे तीन, कौन से, आकाश, आकाश, वायु, अग्नि, ये तीन जो होते हैं ये विशेष रस का विशेष ज्ञान कराते हैं कि यह मीठा है, खट्टा है, तीखा है, तो समझ में आ गया होगा। उसके बाद देख रहे होंगे हम लोग लास्ट देखेंगे, देखेंगे यहाँ पर प्रभाव, या यहाँ पर जो बताया गया श्लोक वेरी वेरी Important है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये जो श्लोक देख रहे हैं ये सबसे ज़्यादा Important श्लोक है बच्चों। किंचित दोष प्रशमनम किंचित धातु प्रदूषणम स्वस्थ वृतो मतम किंचित त्रिविधम द्रव्यम उच्यते। यहाँ पर द्रव्य के तीन प्रकार बताए गए हैं प्रभाव भेद से। सबसे बड़ी Important है कि किस भेद से, प्रभाव भेद से द्रव्यों के भेद बताए गए हैं तीन प्रकार के। तो तीन भेद हैं अर्थात तीन कैटेगरी है द्रव्यों की। तो कुछ किंचित का मतलब कुछ ऐसे द्रव्य होते हैं जो दोष का प्रशमन करते हैं, कुछ ऐसे द्रव्य होते हैं किंचित धातु प्रदूषणम, कुछ ऐसे द्रव्य का होते हैं जो कि धातुओं को दूषित अर्थात कुपित करते हैं। देखेंगे कुछ जो है दोषों का शमन कर रहे थे, कुछ धातुओं को प्रकुपित कर रहे थे, प्रदूषण मतलब कुपित कर रहे हैं, और कुछ ऐसे द्रव्य होते हैं न कुपित करते हैं न शमन करते हैं, स्वस्थ वृत्त के लिए उत्तम होता है। अर्थात आपका स्वास्थ्य ठीक है तो आपको एज it is चीज़ें लेनी है। मान लीजिए आपके शरीर के अंदर दोष बढ़ गए हैं तो क्या करेंगे, दोष प्रशमन वाले द्रव्य का सेवन करेंगे। मान लीजिए आप धातुएं क्या होती है कि धातुएं क्षीण हो गई हैं तो धातुओं को बढ़ाने वाले द्रव्य का सेवन करेंगे। आपकी धातुएं साम्यावस्था में है तो उस द्रव्य का सेवन करेंगे जो कि साम्यावस्था में बनाए रखे। तो यही किंचित त्रिविधम द्रव्य मुच्यते, ये तीन प्रकार के द्रव्य हैं जो कि प्रभाव भेद से बोले गए। उम्मीद है ये लेक्चर समझ में आया होगा। इसके बाद हम लोग बात करने होंगे सेकंड चैप्टर की। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर, कमेंट्स, लाइक ज़रूर करें बच्चों, और साथ ही साथ चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।